रिकॉर्डिंग ऑन है। हम्म, कैसे हैं दोस्तों? तो स्वागत है मेरी एक और नई वीडियो के अंदर। आशा करता हूँ कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे इस कोविड के टाइम में। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि टाटा ने हाल ही में अपनी नेक्सॉन को अपडेट किया है नए फीचर्स और चेंजेस के साथ। तो आज इस वीडियो में मैं आपको इन सारे चेंजेस की डिटेल्स के बारे में बताऊंगा। पहला चेंज जो किया है वो है इसके अंदर अब हमें नए अलॉयज डिज़ाइन देखने को मिलेंगे। ये अलॉयज इसके एक्जी प्लस वेरिएंट से शुरू होकर इसके top spec variant XE automatic plus optional तक मिला करेंगे। लेकिन अगर उसके लोअर वेरिएंट्स की तरफ ध्यान दें, जैसे एक्सएम और एक्जी वेरिएंट, तो इसके अंदर अभी भी हमें वही सिक्सटीन इंच स्टील व्हील्स के साथ फुल व्हील कवर देखने को मिला करेंगे। दूसरा जो बड़ा चेंज किया है टाटा है कि इसके एक कलर ऑप्शन को डिसकंटिन्यू कर दिया गया है, टेक्टोनिक ब्लू कलर को। अब इसके अंदर हमें सिर्फ पांच कलर ऑप्शन देखने को मिला करेंगे। तो पहला है फोलिएज ग्रीन, दूसरा है कैलगनी वाइट, तीसरा है फ्लेम रेड और चौथा है प्योर सिल्वर और जो पांचवा है लास्ट वो है डेटोन ग्रे। टियागो में भी ये ब्लू कलर को डिसकंटिन्यू करा गया था और उसको रिप्लेस करा गया था एरिजोना ब्लू कलर से। अब ये देखना बाकी है कि क्या टाटा वाले अपनी नेक्सॉन में ये ब्लू कलर इंट्रोड्यूस करेंगे या नहीं। तीसरा जो बड़ा चेंज है जो टाटा वालों ने करा है, जो कि मैं मानता हूँ कि बेकार में करा है और इसका कोई तुक नहीं था, मतलब नहीं था, इसके फिजिकल टच स्क्रीन बटन्स को हटा दिया गया है। वैसे ये फिजिकल बटन ज़्यादा कन्वीनियंट थे और यूज़र फ्रेंडली थे यूज़र के लिए, लेकिन अब वो नहीं मिला करेंगे। आपको वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए या ट्रैक चेंज करने के लिए अपने स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स या अपने टच स्क्रीन को इस्तेमाल करना पड़ेगा। चौथा बड़ा चेंज है वो है कि अब इसके प्राइजेस पाँच हज़ार से लेके सत्रह हज़ार तक इंक्रीज़ कर दिए गए हैं। नए प्राइजेस आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। और अगर इसके इंजन ऑप्शंस की बात करें तो इसके अंदर हमें इसमें 1.2 लीटर petrol इंजन मिलता है जो कि 120 पीएस की पावर और 170 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। और अगर इसके डीजल ऑप्शंस की बात करें तो इसके अंदर हमें 1.5 लीटर डीजल इंजन मिलता है जो कि 110 पीएस की पावर और 260 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। ये दोनों ही ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक और मैनुअल में मिल जाती है दोनों ही इंजन ऑप्शंस के साथ। एक तो है इसमें सिक्स स्पीड एएमटी और एक है सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। और बात करें इसके अप्रैल की सेल्स की 2021 की, तो इसकी अप्रैल में सेल हुई है 6,938 यूनिट्स, जो इसको अपनी सेगमेंट की फोर्थ हाईएस्ट सेलिंग कार बना देती है। तो ये थी नेक्सॉन की सारी डिटेल्स और इसके नए अपडेट्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को Subscribe कर देना, बेल आइकन ज़रूर दबा देना। मिलूंगा और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
Forget what they doing, keep on.